उजाला से। indian army Day 2022 ratio 15 January को क्यों मनाया जाता है भारतीय सेना दिवस, जानिए इतिहास। 15 जनवरी का दिन भारत के लिए अहम दिन होता है। आज के दिन को हर साल भारतीय सेना दिवस के तौर पर मनाया जाता है। 15 जनवरी भारत के गौरव को बढ़ाने और सीमा की सुरक्षा करने वाले जवानों के सम्मान का दिन होता है। इस साल भारत का चौहत्तरवां सेना दिवस मनाया जा रहा है। 15 जनवरी को नई दिल्ली और सभी सेना मुख्यालयों पर सैन्य परेडों, सैन्य प्रदर्शनियों व अन्य कार्यक्रमों का आयोजन होता है। इस मौके पर देश थल सेना की वीरता, उनके शौर्य और कुर्बानियों को याद करता है। लेकिन सवाल ये है कि 15 जनवरी को ही भारतीय सेना दिवस क्यों मनाया जाता है? यह दिन भारतीय सेना और भारत के इतिहास के लिए खास कैसे है? दरअसल भारतीय सेना दिवस फील्ड मार्शल के एम करियप्पा के सम्मान में मनाया जाता है। चलिए जानते हैं कि कौन है फील्ड मार्शल के एम करियप्पा और सेना में उनके योगदान के बारे में, साथ ही क्यों 15 जनवरी को ही सेना दिवस मनाया जाता है। कौन है लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा? देश की आज़ादी से पहले सेना पर ब्रिटिश कमांडर का कब्जा था। साल उन्नीस सौ सैंतालीस में देश के आज़ाद होने के बाद भी भारतीय सेना का अध्यक्ष ब्रिटिश मूल का ही होता था। साल उन्नीस सौ उनचास में आज़ाद भारत के आखिरी British commander in chief general Francis Bucher थे, जिनकी जगह ली भारतीय लेफ्टिनेंट जनरल के एम करियप्पा ने। वह आज़ाद भारत के पहले भारतीय सैन्य अधिकारी थे और भारत पाकिस्तान के बीच हुए युद्ध में उन्होंने ही भारतीय सेना का नेतृत्व किया था। बाद में करियप्पा फील्ड मार्शल भी बने। 15 जनवरी को ही क्यों होता है सेना दिवस? दरअसल फील्ड मार्शल के एम करियप्पा आज़ाद भारत के पहले भारतीय सेना प्रमुख 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को बने थे। यह भारत के इतिहास की सबसे महत्वपूर्ण घटनाओं में से एक है। इसलिए 15 जनवरी को हर साल भारतीय सेना दिवस के तौर पर मनाया जाता है। जब करियप्पा सेना प्रमुख बने तो उस समय भारतीय सेना में लगभग दो लाख सैनिक थे। करियप्पा साल उन्नीस सौ तिरपन में रिटायर हो गए थे और चौरानवे साल की उम्र में साल उन्नीस सौ तिरानवे में उनका निधन हुआ था। करियप्पा की उपलब्धियां। करियप्पा ने भारत पाकिस्तान युद्ध उन्नीस सौ सैंतालीस का नेतृत्व किया था। रिटायरमेंट के बाद में उन्हें उन्नीस सौ छियासी में फील्ड मार्शल का रैंक प्रदान किया गया। इसके अलावा दूसरे विश्व युद्ध में बर्मा में जापानियों को शिकस्त देने के लिए उन्हें Order of the British Empire का सम्मान भी मिला था। कब हुआ था भारतीय सेना का गठन? राजा महाराजाओं के दौर में हर शासक के अपने सैनिक होते थे, लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारतीय सेना का गठन साल सत्रह सौ छिहत्तर में कोलकाता में किया। उस समय भारतीय सेना ईस्ट इंडिया कंपनी की सैन्य टुकड़ी थी, जिसे बाद में ब्रिटिश भारतीय सेना का नाम मिला और अंत में भारतीय थल सेना के तौर पर देश के जवानों को पहचान मिली।